आपको पता है कि अगर आपके पास तकनीक हो तो आपके लिए किसी काम को करना बहुत आसान हो जाता है। English का मामला भी कुछ ऐसा ही है, अगर आपके पास तकनीक हो तो आप बहुत स्मार्ट English बोलना सीख सकते हैं। आज की ये क्लास डेडिकेटेड है स्मार्ट English को। आज की इस क्लास में हम सीखने वाले हैं कुछ ऐसे सर्टेन एक्सप्रेशंस जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं, बट वो पुराना वाला ट्रेडिशन नहीं कि हमें रटी रटाई चीज सीखनी है, नहीं, मैं आपको आजाद छोड़ दूंगा। आज मैं आपको 12 ऐसे एक्सप्रेशन देने वाला हूं, 12 सर्टेन एक्सप्रेशंस जो आप अपनी डेली लाइफ में यूज करते हो। सभी के सभी इन सारे एक्सप्रेशंस को यूज कर चुके होगे अपनी डेली लाइफ में। स्टार्ट करते हैं। देखो, आप बताओ कि क्या आपने कभी ये नहीं बोला, कौन नहीं जानता है कि? हम बोलते हैं, जैसे हमें बोलना होता है, कौन नहीं जानता है कि तुम एक नंबर के कंजूस हो, एक नंबर के झूठे हो तुम। मैं कह सकता हूं कि अब मैं पूरी तरह फिट हो गया हूं। अगर सच कहूं तो तुम्हें बुरा लग जाएगा। बात दरअसल ये है कि मैं वहां मौजूद नहीं था। अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो एक बात कहूं, बिना किसी मतलब के वो घूमता रहता है। क्या तुम्हें लगता है कि तुम इस काम को कर लोगे? मुझे नहीं लगता है कि तुमसे हो पाएगा। मानो या ना मानो, लड़के में दम है। अच्छा लगता है जब कोई आपसे बेपनाह मोहब्बत करता है। दरअसल मैंने सोचा कि एक बार आपसे मुलाकात कर ली जाए। बताओ कि आप इन सेंटेंसेस को अपनी डेली लाइफ में बोलते हो या नहीं बोलते हो? आपका जवाब होगा कि मैं बोलता हूं, अक्सर बोलता हूं, बार-बार बोलता हूं, बट English में नहीं बोल पाता। आज की इस क्लास में मैं आपको English में इसको बोलना सिखाऊंगा, वो भी बहुत स्किल के साथ। आपका लेवल बेसिक हो, मीडियम हो, एडवांस हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आज की ये क्लास सबके लिए है। और एक चीज और, इस क्लास को करने के बाद आप डिस्क्रिप्शन में कहीं पर इस वीडियो का PDF होगा, जरूर आप उसको देखना, क्योंकि यहां पर जो भी जो भी आपके सामने सेंटेंसेस आ रहे हैं वो पूरी तरह से वहां पर English में कन्वर्ट कर दिए गए हैं, ताकि आपको प्रैक्टिस करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो। ये आज की क्लास english speaking practice को डेडिकेटेड है। और आज क्या है, हम जो पढ़ने वाले हैं उसकी कुछ हेडिंग टाइटल इस तरह का है, उसका कुछ जोड़ दो ट्रिक। मतलब मैं आपको आजाद मैंने आपको आजाद छोड़ दिया, आप जो सेंटेंस चाहो आप बोलो, बट शुरू में उसके ये लगा दो।
Who doesn't know that, कौन नहीं जानता है कि, अब क्या-क्या सेंटेंस बन सकता है। कौन नहीं जानता है कि तुम एक नंबर के कंजूस हो। कौन नहीं जानता है कि सूरज पूरब में उगता है। कौन नहीं जानता है कि वो क्या चाहता है। कौन नहीं जानता है कि तुम मेरे बारे में कभी अच्छा नहीं सोचते। कौन नहीं जानता है कि मैं तुम्हें प्यार करता हूं। कौन नहीं जानता है कि तुम एक नंबर के धोखेबाज हो। कौन नहीं जानता है कि वो मुझसे नफरत करती है। कौन नहीं जानता है कि तुम्हारे जेब में पैसे नहीं हैं। अब ये जो सेंटेंसेस है ना आपके सामने, आपको इसका English में मिल जाएगा PDF, don't worry, description में लिंक है। बट आपको अभी क्या करना है, इसको Practice करना है। Who doesn't know that, ये सब में कॉमन है, आपको बस इतना सा बोलना है, तुम एक नंबर के कंजूस हो, you are number one miser. सूरज पूरब में उगता है, the sun rises in the east. वो क्या चाहता है, what he wants और what does he want. You can say तुम मेरे बारे में कभी अच्छा नहीं सोचते, you never think good of me, मैं तुम्हें प्यार करता हूं, I love you, तुम एक नंबर के धोखेबाज हो, you are number one cheater. वो मुझसे नफरत करती है, she hates me, तुम्हारे जेब में पैसे नहीं है, there is no money in your pocket. अब इनके शुरू में आपको जोड़ना है, कौन नहीं जानता है कि, आपको बोलना है who doesn't know that. Practice, आप मेरे साथ Practice करो, आप बोलो, जहां भी क्लास कर रहे हो आपको बोलना है who doesn't know that you are number one miser, who doesn't know that the sun rises in the east, who doesn't know that what he wants, who doesn't know that you never think good of me, who doesn't know that I love you, who doesn't know that you are number one cheater, who doesn't know that she hates me, who doesn't know that there is no money in your pocket. अब आप बताओ कि इस वाले, इस वाले एक्सप्रेशन की Practice हो गई या नहीं हुई। डेफिनेटली आपको बड़ा मजा आया होगा और आपको मतलब ऐसा लग रहा होगा, इंट्यूटिव आपके अंदर एक, अ, मतलब आपको ऐसा लग रहा होगा कि कोई एक पावर है जो आपको पुश कर रहा है कि हाँ भाई मैं भी इस एक्सप्रेशन पे कुछ ना कुछ, अ, सेंटेंस का एक टुकड़ा जोड़ दूं, मैं भी कोई एक नया एक सेंटेंस जोड़ दूं इस टुकड़े में, ताकि मेरा सेंटेंस और लंबा हो जाए। और आपने जरूर अभी दो चार सेंटेंस Practice कर लिया होगा। Who doesn't know that, who doesn't know that. आगे आप आजाद हो, आप जो चाहो आप जोड़ लो। आपको, अ, अगर लगता है ये सुटेबल है वहां पे तो आप जोड़ते रहो, बनाते रहो, बोलते रहो।
आपके सामने, आपके हाथ में एक फ्रेम दे दिया गया है, अब आप जितने सेंटेंसेस चाहो बना सकते हो। I can say that, I can say that मैं आपको जो जोड़ना है आप जोड़ दो। मैं कुछ सेंटेंसेस आपके सामने लेकर आया हूं। मैं कह सकता हूं English में I can say that, I can say that मैं अब स्वस्थ हूं। I can say that I am healthy now. I can say that मैं कह सकता हूं कि अब बहुत लेट हो गया, that it's too much, that it's too late now. मैं कह सकता हूं कि वो बहुत दयालु है। I can say that he is very kind. मैं कह सकता हूं कि ये बहुत मुश्किल है। I can say that it's very difficult. मैं कह सकता हूं कि अंग्रेजी सीखना बहुत आसान है। I can say that learning English is very easy. मैं कह सकता हूं कि उसने तुम्हें धोखा दिया। I can say that she cheated with you. मैं कह सकता हूं कि मैंने कभी किसी के साथ गलत नहीं किया। I can say that I never did wrong with anyone. अब आप बताओ कि क्या ये सब जो सेंटेंसेस हैं बहुत मुश्किल हैं? नहीं, बहुत आसान है और ये एक्सप्रेशन भी कोई मुश्किल नहीं है। जब सब आसान है तो बिंदास बोलो आप। PDF मिला हुआ है, आप प्रैक्टिस कर सकते हो। To be honest, to be honest, to be honest, अगर सच कहूं तो मुझे नहीं पता। To be honest I don't know. सच कहूं तो मुझे समझ नहीं आया। To be honest I couldn't understand. सच कहूं तो मुझे इसकी जानकारी नहीं है। To be honest I don't know about it. सच कहूं तो तुमने उसके साथ गलत किया। To be honest you did wrong with him. सच कहूं तो मुझे तुम पर यकीन नहीं है। To be honest I do not believe you. सच कहूं तो मुझे इसमें दिलचस्पी नहीं है। To be honest I don't have interest in it. सच कहूं तो ये बहुत आसान काम है। To be honest it's very easy task. सच कहूं तो मैं तुमसे सहमत नहीं हूं। To be honest I do not agree with you. सच कहूं तो वो तुम्हारे लिए कभी भी वफादार नहीं रहा। To be honest he had never been loyal to you. He had never been loyal to you. सच कहूं तो मेरे पास तुम्हारी तरफ फ्री टाइम नहीं है। To be honest I don't have free time like you. अगला है द फैक्ट इज दैट. बात दरअसल ये है कि देखो आप, आप आपकी डेली लाइफ से जुड़े सेंटेंसेस हैं सिचुएशनली। अब कभी भी ऐसा है आप English में बात करना, सपोज तीन दोस्त हैं, गए एक शॉप पे, कपड़े की दुकान है, आउटलेट है, दो दोस्त ने खरीदा एक टी शर्ट, तीसरे ने नहीं खरीदा। अब वो दोनों उसको बोले यार तू भी ले लेना। क्या बोलता है वो, बात दरअसल ये है कि मेरे पास पैसे नहीं है।
अब क्या बोले, to be honest I don't have money, sorry sorry, the fact is that I don't have money. तो आप, आप ये यूज कर सकते हो अपनी डेली लाइफ में, है ना। आ, बात दरअसल ये है कि मेरे पास पैसे नहीं हैं। To be honest I don't have money. बात दरअसल ये है कि वो तुमसे बात नहीं करना चाहती। To be honest she doesn't want to talk to you. बात दरअसल ये है कि मैं आज बहुत थक गया हूँ। To be honest I am very tired today. बात दरअसल ये है कि मेरे पास फ्री टाइम नहीं है। To be honest I don't have free time. बात दरअसल ये है कि लोग अब जागरूक हो चुके हैं। The fact is that, sorry, the fact is that the people have become conscious. बात दरअसल ये है कि अक्लमंद लोग कम बोलते हैं। The fact is that, the fact is that, sorry मैंने एक दो जगह पे टू बी ऑनेस्ट यूज कर दिया, actually the fact is that था वो। बात दरअसल ये है कि अक्लमंद लोग कम बोलते हैं। The fact is that wise people talk less, wise people talk less और स्पीक लेस। बात दरअसल ये है कि भारत की अर्थव्यवस्था लगातार पिछड़ रही है। The fact is that the economy, the Indian economy is lagging, lagging, L A G G I N G. बात दरअसल ये है कि तुम किसी की नहीं सुनते। The fact is that you do not listen to anyone. एक बार रिकॉल कर देता हूं, थोड़ी मिस्टेक अगर हुई तो। The fact is that I don't have money. The fact is that she doesn't want to talk to you. The fact is that I'm very tired today. The fact is that I don't have free time. The fact is that people have become conscious. The fact is that wise people talk less. The fact is that Indian economy is lagging or lagging behind. The fact is that you do not listen to anyone. इस तरह से बोलेंगे। अगर तुम्हें बुरा ना लगे, if you don't mind, अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ। If you don't mind, I want to ask you something. I want to ask you something. अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं घर जाना चाहूंगा। If you don't mind, I would like to go home. अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। If you don't mind, I want to say you something. और यहाँ कुछ पूछना चाहता हूँ, I want to ask you something. अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं यहाँ पर बैठना चाहूंगा। If you don't mind, I would like to sit here. अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं खिड़की बंद कर दूं। If you don't mind, can I, can I shut the window? May I shut the window? अगर आपको, may I close the window? अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं विंडो सीट पर बैठना चाहूंगा। ट्रेन में अक्सर होता है। If you don't mind, I would like to sit on the window seat.
फॉर नो रीजन, बिना किसी मतलब के, बिना किसी मतलब के तुमने बच्चे को मारा। For no reason, for no reason you you beat the children और you beat the children for no reason. बिना मतलब के वो चिल्लाने लगी, वो चिल्लाने लगी। She started to scream, S C R E M मतलब चिल्लाना। She started to scream for no reason. बिना किसी मतलब के वो मुझसे बात कर रहा था। He was talking to me for no reason. बिना कोई मतलब उसने मुझे कॉल किया, बिना किसी मतलब के, मतलब he called me for no reason. For no reason आप लास्ट में भी लगा सकते हो यहाँ पे। बिना मतलब के वो हंस रहा था। He was laughing for no reason, for no reason he was laughing. उसने बिना मतलब के अपने बेटे को डांटा। डांटना को English में हम स्कॉल्ड बोलते हैं, रेब्यूक बोलते हैं, चाइड बोलते हैं, S C O L D. उसने डांटा, ही ही स्कॉल्डेड अपने बेटे को, his son for no reason. और अगर कोई लेडी है, अगर उन्होंने डांटा तो she scolded her son for no reason. बिना मतलब के वो सर पीट रहा था। ही वॉज, ही वॉज सर पीटने के लिए यहां पर हम यूज करेंगे bang, banging. You can say banging, banging. He was banging his head और he was hitting his head for no reason. Let's go ahead. Do you think, मतलब क्या तुम्हें लगता है, क्या तुम्हें लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूं? Do you think I am telling a lie? क्या तुम्हें लगता है कि उसने स्मार्ट बनने की कोशिश की? Do you think he tried to be smart? क्या तुम्हें लगता है तुम्हें कोई नहीं हरा सकता? Do you think no one can defeat you? क्या तुम्हें लगता है ये तुम्हारे लिए सही है? Do you think this is good for you? और हाँ, क्या तुम्हें लगता है कि ये वास्तविक है? Do you think it is real? क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारे पास एक और मौका है? Do you think you have one more chance? क्या तुम्हें लगता है तुम इस काम को कर सकते हो? Do you think you can do this work? I don't think, I don't think that, मुझे नहीं लगता है कि, मुझे नहीं लगता है कि वो तुम्हारी पार्टी में आएगा। I don't think that he will come in your party. मुझे नहीं लगता कि एक मुश्किल काम है। I don't think that it's a difficult job. मुझे नहीं लगता है कि वो तुम्हें माफ कर देगा। I don't think that he will forgive you. मुझे नहीं लगता है कि तुम ये कर सकते हो। I don't think that you can do this. मुझे नहीं लगता है कि तुम सच बोल रहे हो। I don't think that you are speaking the truth. मुझे नहीं लगता है कि ये इतना सिंपल है। I don't think that it is so simple. मुझे नहीं लगता है कि मैं कॉम्प्रोमाइज कर सकता हूं। I don't think that I can compromise. अगला है बिलीव इट और नॉट, मानो या ना मानो, मानो या ना मानो, कल मेरी मुलाकात सोनम से हुई। Believe it और not, I met Sonam yesterday. Believe it or not, I met Sonam yesterday. मानो या ना मानो, कभी कभी मैं तुमसे भी सहमत हो जाता हूँ। Believe it or not, even I do agree with you sometimes. मानो या ना मानो, सिर्फ वही तुम्हारी मदद कर सकता है। Believe it or not, only he can help you. मानो या ना मानो, सोनम कभी तुमसे शादी नहीं करेगी। Believe it or not, Sonam will never marry to you. मानो या ना मानो, मेरे पास समय नहीं है। Believe it or not, I don't have time. मानो या ना मानो, वो एक आशावादी बंदा है। Believe it or not, believe it or not, he is an optimistic fellow. Fellow यहाँ पे बंदा के लिए F E double L O W use करेंगे। मानो या ना मानो, कमी तुम्हारे अंदर है। Believe it or not, the shortcoming is in you, is inside you, the lack is inside you, है ना। शॉर्टकमिंग भी बोल सकते हैं, लैक भी बोल सकते हैं, है ना। डेफिशिएंसी यहाँ पे उतना अप्रोप्रिएट नहीं है। The lack is, the shortcoming is inside you. मानो या ना मानो, लोगों के पास अब पैसे नहीं है। Believe it or not, people have no money now. It feels good when, अच्छा लगता है जब, अच्छा लगता है जब। सेंटेंसेस भी बड़े बेजोड़ हैं, देखो। अच्छा लगता है जब कोई आपका ख्याल रखे। It feels good when someone takes care of you. अच्छा लगता है जब कोई तुम्हें तुम्हारे नाम से पुकारे। It feels good when someone calls you by your name. अच्छा लगता है जब कोई तुम्हें बिना शर्त चाहे। It feels good when someone loves you unconditionally. अच्छा लगता है जब कोई आपकी तारीफ करे। It feels good when someone praises you. अच्छा लगता है जब आप अपने घर पर हों। It feels good when you are at your home. अच्छा लगता है जब आप अपनी अपनी फैमिली के साथ हों। It feels good when you are with your family. अच्छा लगता है जब बचपन के दोस्त से मुलाकात होती है। It feels good when we meet with childhood friends. अच्छा लगता है जब आप जिंदगी में कुछ हासिल करते हैं। It feels good when you achieve something. अगला, एक्चुअली आई थॉट, मतलब दरअसल, दरअसल मुझे लगा। अगर आपको ये बोलना हो तो आप बोलेंगे एक्चुअली आई थॉट। स्टार्ट करते हैं।
दरअसल मुझे लगा कि तुम नहीं आओगे। Actually I thought you won't come या you will not come. दरअसल मुझे लगा कि तुम्हारे पास टाइम नहीं है। Actually I thought you don't have time. दरअसल मुझे लगा कि मैं अब तुमसे कभी नहीं मिल पाऊंगा। Actually I thought I would never meet you again. दरअसल मुझे लगा कि तुम्हारे पास पैसे नहीं है। Actually I thought you don't have money. दरअसल मुझे लगा कि तुम सबसे अलग हो। Actually I thought you are really you are quite different from everyone. दरअसल मुझे लगा कि तुम बहुत मजाकिया हो। Actually I thought you are very jolly minded, you are very funny character. <clears throat> दरअसल मुझे लगा कि अब मैं नहीं बचने वाला हूं। Actually I thought I am not gonna survive now, I am not gonna survive now. Sorry to say that, बोलना तो नहीं चाहिए पर, ये जब बोलना होता है तो हम क्या, बोलना तो नहीं चाहिए पर, देखो ये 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 ना मोस्ट मोस्ट यूज एक्सप्रेशंस में से आता है। लोग ऐसी ऐ, मतलब ये बहुत ज्यादा बोलते हैं, हालांकि क्या बोलते हैं, बोलना तो नहीं चाहिए पर फिर भी बोल ही देते हैं। अब क्या क्या सब बोलते हैं ये देखो, बोलना तो नहीं चाहिए पर तुम एक नंबर के बदतमीज हो, बोलते हैं लोग। Sorry to say but you number one idiot. बोलना तो नहीं चाहिए पर तुम अपने आप को बहुत स्मार्ट समझते हो। Sorry to say but you think you are very smart, but you you think you think very smart of you. बोलना तो नहीं चाहिए पर तुमने उसके साथ गलत किया। Sorry to say but you did wrong to him. बोलना तो नहीं चाहिए पर मुझे लगता है उसका टाइम पूरा हो गया। Sorry to say but his time is over now. बोलना तो नहीं चाहिए पर अब लाइफ में कभी मैं उससे नहीं बोलूंगा। Sorry to say but I never talk to him again in life. बोलना तो नहीं चाहिए पर जवान पीढ़ी पर अपनी मर्जी थोपना सही नहीं है। Sorry to say but it's not good to impose one's will on young generation. Sorry to say but it's not good to impose, impose मतलब थोपना, वंस विल मतलब अपनी मर्जी, ऑन यंग जनरेशन, नई पीढ़ी पर। आज की ये वीडियो यहीं पर एंड होती है और मुझे लगता है कि आप चाहे बेसिक लेवल के हों, इंटरमीडिएट लेवल के हों या एडवांस लेवल के हों, आप तीनों ने इस क्लास को बहुत एंजॉय किया होगा। और आ, अब आपको अगर इन एक्सप्रेशंस को बोलना होगा अपनी डेली लाइफ में तो आप English में बड़ी आसानी से बोल सकते हैं। आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर विजिट करें, इसके PDF फाइल को देखें जहां इसकी English लिखी है, ताकि आपको स्ट्राइव करना ना पड़े, आपको परेशानी नहीं हो। और अगर आप सिस्टमैटिक वे में english speaking सीखना चाहते हैं तो आप हमारे Diamond English Speaking Course से जुड़ सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आप वहां एक नंबर भी दिया गया है, आप उन नंबर पे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। बस आपको प्ले स्टोर पर जाकर हमारे ऐप को इंस्टॉल करना है जिसका नाम है motivaLish, वही नाम जो इस चैनल का है। Love you all, have a great day.